देखो, एक बार हमने आपको ये बताया था कि मन क्या है, तो थोड़ा हमने बताया था और अब हम आपको बिल्कुल एक नई चीज बताएँगे मन के बारे में कि मन है क्या आखिर और इसका महत्व क्या है मन का। देखिए, सबसे पहले जानना यह है कि आत्मा जो है, हमारी जो सोल है, वो परमपिता परमात्मा का अंश है और परमपिता परमात्मा ने इस सृष्टि को संचालित करने के लिए आत्माएँ का यूज किया। और इस भौतिक युग जगत में जब उस आत्मा को शरीर मिला तो शरीर मिलने के साथ साथ में भी मन भी मिला। मन शरीर आत्मा को इसलिए मिला ताकि वो अपना जो भी काम कर सके वो काम करे अच्छे से अच्छा।
हम्म।
हाथ पैर दे दिए, दिमाग दे दिया, सब कुछ दे दिया और मन भी दे दिया साथ में।
हम्म।
मन जो दे दिया है तो वो आत्मा को उपहार स्वरूप मिला है। जिस तरीके से आत्मा को यह शरीर उपहार स्वरूप मिला है, कहते हैं कि शरीर अनमोल है। तो जब शरीर ही शरीर भी अनमोल है तो ये हमारा जो मन भी है ना, वो भी अनमोल है। शरीर का जो काम होता है वो होता है विजातीय तत्वों को बाहर निकालना, ठीक। और जो मन होता है वो मन का काम होता है अंतर्मुखी होकर आत्मा को साफ करना, आत्मा के विकारों को निकालना, ये मन का काम होता है।
हाँ।
ये शरीर का काम नहीं है। शरीर आपका काम बाहर का भौतिक काम कर सकती है, शरीर जो है भौतिक काम कर सकता है केवल ओनली, लेकिन जो आत्मिक जो काम है वो मन के द्वारा ही किया जा सकता है। मन अंतर्मुखी होगा और अंतर्मुखी होने के बाद अब वो आपके आत्मा में जो विकार हैं उनको वो साफ करेगा। तो जहाँ यहाँ पर ये देखा जाए कि मन भी हमारा जो होता है वो अनमोल होता है। अब मन को हम यूज कैसे करते हैं ये हमारे ऊपर निर्भर है। मन को अच्छे कामों में हम यूज करेंगे हैं तो तो ठीक है, बढ़िया है।
हाँ।
अगर गलत कामों में हम यूज यूज कर रहे हैं मन को तो वो गलत है। हुँ? तो एक्चुअली हुआ क्या है कि मन निगेटिव ऊर्जाओं से इतना ग्रस्त हो गया है, इतना भारी हो गया है कि वो गलत कामों में ही जाता है।
हाँ।
वो क्यों जाता है? इसी वजह से जाता है क्योंकि वो निगेटिव हो चुका है मन हमारा। क्योंकि ये मन, ये हमारा जो शरीर मिला था हमको, है तो जब हम पैदा होते हैं, हम्म, ये शरीर होता है जो भौतिक शरीर, तो नंगा होता है, हैं, और मलिन होता है
हम्म,
यह शरीर। जब हम इस जगत में आते हैं माँ के गर्भ से, मलिन होता है, हैं, फिर हमें साफ किया जाता है, हम्म, साफ नहला धुला के साफ किया जाता है, फिर अच्छे अच्छे कपड़े पहनाए जाते हैं, ठीक। उसी प्रकार से हमारा जो मन भी होता है ना, वो भी मलिन होता है, ठीक है। हमें भी इसमें इसको मन को भी हमें साफ करना पड़ता है, लेकिन हम ऐसा नहीं करते हैं। तो मेडिटेशन हमारे मन को साफ करता है, निगेटिव ऊर्जाओं से मन को दूर रखता है। और मन फिर बाद में जैसे ही अंतर्मुखी होता है, जब मन साफ हो जाता है और मन साफ मन को हम जब अंतर्मुखी करते हैं तो वो आत्मा में जाकर उसके विकारों को भी साफ करता है। तो मन का देखा जाए तो महत्व बहुत होता है अगर समझा जाए तो, लेकिन हम मन को बहुत हल्के में लेते हैं और अपना शस्त्र समझते हैं। और हम अपने मन को शस्त्र समझेंगे, जब तक हम अपने मन को शस्त्र समझते रहेंगे, दुश्मन समझते रहेंगे, तब तक हम यूँ ही परेशान ही घूमते रहेंगे।
सही बात।
मन का महत्व बहुत है, महत्व समझने को समझो तो बहुत है। मन से हमें क्या काम करवाना है, हैं? ये हमारे ऊपर निर्भर है। तो मैं तो यही कहता हूँ कि मन को समझो, मन का महत्व को समझो। मन का महत्व ही ये है कि हमें वो मोक्ष प्राप्त करा सकता है, वो मेरी आत्मा को पवित्र कर सकता है, ठीक है। तो हम, हमें अपने मन का उपयोग उस चीज में करना चाहिए और कम से कम 20 मिनट शाम को, 20 मिनट सवेरे मन को अंतर्मुखी जरूर करना चाहिए। जब वो अंतर्मुखी होगा, पवित्र होता चला जाएगा। जब वो खुद पवित्र होगा तो वो हमारी आत्मा को भी पवित्र करता रहेगा। एक उदाहरण ये भी है कि अगर हमारे पास, हमारे पास, हमारे महेंद्र जी एक उदाहरण बताते थे कि अगर आपके बैंक में पैसा पड़ा है, बैंक के खाते में, हैं? और किसी ने आपसे पैसे मांगे रुपए, हैं? तो आप बैंक जाएँगे और बैंक से निकाल के दे देंगे, क्योंकि वहाँ पर क्या है, पैसा आपके पास रखा है। अब बैंक में पैसा ही नहीं है, हैं? तो बैंक में जाके निकाल के क्या दोगे तुम उस व्यक्ति को? कुछ नहीं। उसी प्रकार से ये मन है, अगर मन अंतर्मुखी होगा, पवित्र होगा, तभी वो मन आपके आत्मा को, आपकी सोल को पवित्र कर पाएगा और उसके विकारों को नष्ट कर पाएगा। तो इसलिए अपने मन को पवित्र बनाओ, मन की पावर को बढ़ाओ। मन की पावर को बढ़ाओगे तो आप सब कुछ कर लोगे। जैसे गुरु नानक जी ने कहा था कि मन जीता तो जग जीता। ठीक है, जय गुरुदेव।